है लो फ्रेंड मनिश चंड़ा यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मैं मनिश कमाचंड़ा आइस का टॉपिक है एक एलेडी बल्फ रिप्यार जो की एक हैवेल्स कंपनी का है और पंड़ावाट का है यह एक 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 एलेडी बल्फ रिप्यार की लिए आया हुआ है जो की हैवेल्स कंपनी का है और पंड़ावाट का है इसमें प्लब्लम यह है कि एंसी पीसी बी एलेडी किट खराब है तो हम इसको रिप्लेस करेंगे इसको रिप्लेस कैसे करते हैं और आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे उससे पहले सबसे पहले इसका diffuser को open करेंगे फिर इसका MCP से भी LED किट को उसका condition देखेंगे कि चलने के लाइख है कि नहीं है सबसे पहले इसका diffuser को open करते हैं हम इस bulb का diffuser open कर लिये हैं आप इसका LED किट का condition देखते हैं MCP सीवी का condition देखते हैं हैं पस कई LED का MCP सीवी LED किट SMD का black धबबा दिक रहा है तो हम इसको MCP सीवी LED किट को change करेंगे उसके बाद इसमें हम एक new MCP सीवी LED किट लगाएंगे जो की 15 watt कर रहे हैं उसको निकालने से पहले हम इसका screw को निकालेंगे और solding को disolding करेंगे उसके बाद हम देखते हैं गबार मैंने इस circuit या LED डाइबर को check किया तो okay है इसके MCP सीवी LED किट ख्राव हो गया है तो हम MCP सीवी LED किट को replace करेंगे मैंने soldering को disolding कर दिया है और screw को अन-screw कर दिया है अब MCP सीवी LED किट को replace करेंगे इस MCP सीवी LED किट के जगा में इसको replace करेंगे और यह 15 watt का MCP सीवी LED किट है लगाने से पहले बर्ब में लगाने से पहले इसमें hit, sync, paste, command यूश करते है क्योंकि जल्दी ख्राव ना हो इसकार MCP सीवी LED किट में paste लगाना ज़री होता है तो हम hit, sync, paste लगा लेते हैं हम इसमें MCP सीवी LED किट में hit, sync, paste लगा चुके हैं मैं जो यूश करता हूँ हो silo, hit, sync, compound, paste यूश करता हूँ इस MCP सीवी LED किट में hit, sync, paste अच्छे तरह से लग गया है अब इसको LED बाल्ब में लगा देते हैं या एक new MCP सीवी LED किट है जिसमें मैं red wire को plus में और white wire को minus में solding कर चुका है आप एक बार इस board में चेक करते हैं कि bulb okay हुआ की नहीं हुआ है और अच्छा से glow का रहा की नहीं कर रहा है यह हमारा bulb okay हो चुका है इसके बात हम फाइनल टेस्ट करेंगे इसका डिफ्यूजर लगा कर अब और लास्ट अब फाइनल चेक करते हैं अब एक बार डिफ्यूजर लगा कर फाइनल टेस्ट कर लेते हैं यह हमार वल्फ okay हो चुका है थैंक्स फार वाचिंग यह वे नाइस दे धनिवाद यह वल्फ हमारा okay हो चुका है अगर वीडियो पसंद है तो लाइट करें सब्सक्राइब करें और शेयर और कमेंट जरूर करें धनिवाद अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें और शेयर करें और आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लाते रहोंगा यूटूबर और शेंप समय प्लदीन होरी करें करें फाते च्छे सक्राइब करें बार करें ही यूबर